हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे थे मल्टीपोलर सिस्टम। लास्ट सेशन में हमने मल्टीपोलर सिस्टम के इमरजेंस हैं, इसके कॉजेस किए थे एंड आज हम इस सेशन में करेंगे new multipolarity since two thousand and onwards. It means क्या है, जब नाइनटीन फोर्टी फाइव में सेकेंड वर्ल्ड वॉर होती है, उसके बाद बाइपोलर सिस्टम है वो अमर्ज होता है नाइनटीन फिफ्टी फाइव तक, और उसके बाद मल्टीपोलर सिस्टम है वो अमर्ज होता है नाइनटीन नाइंटीज़ तक, और उसके बाद जब सोवियत यूनियन है वो डिसइंटीग्रेट हो जाती है और उसके बाद पूरे वर्ल्ड में एक ही सुपर पावर बचती है, वो थी यू एस ए, तो यूनिपोलर बन जाता है। एंड टू थाउजेंड्स में फिर चेंजेस आते हैं international relations में, ऐसे चेंज आते हैं जिससे दोबारा से मल्टीपोलैरिटी है वो कॉन्सेप्ट अमर्ज होता है। तो अदर नेशंस थी, वो नेशन ये चाहती थी कि पूरे वर्ल्ड में सिर्फ यू एस ए ही सुपर पावर ना रहे, बल्कि अदर कंट्रीज है वो भी सुपर पावर की कैटेगरी में आनी चाहिए। इसीलिए मल्टीपोलैरिटी का कॉन्सेप्ट है टू थाउजेंड के बाद दोबारा से अमर्ज होता है। तो ये टू थाउजेंड से चलता आ रहा है और आज भी एक पोलर ना रहकर डिफरेंट डिफरेंट बहुत सी इकोनॉमीज हैं जो सुपर पावर बन चुकी हैं, जिसको हम न्यू मल्टीपोलैरिटी कह रहे हैं। तो new emerging centres of the power, जिस वजह से न्यू मल्टीपोलैरिटी है उसकी इमरजेंस होती है। तो चाइना है, यू एस ए के बाद अब चाइना है जो इकोनॉमिकली सबसे ज़्यादा सुपर पावर है। अगर हम इकोनॉमी की बात करते हैं, अगर यू एस ए की इकोनॉमी की वैल्यू नंबर वन पर है तो चाइना की नंबर टू पर है। तो चाइना भी आज के टाइम में जो यू एस ए है इसको पूरी तरह से टक्कर दे रहा है। अगर इसका कोई एंटी है तो वो चाइना ही है। Germany, France, U K, U S A, Japan, India, Russia, South Africa, तो जो बहुत सी कंट्री हैं जो super power, economically power, military power है, इनके साथ international relations में अमर्ज होती हैं। तो जो पॉलिटिक्स हैं, पॉलिटिक्स को टोटली चेंज कर कर रख दे रहे हैं, जिस वजह से यूनिपोलर सिस्टम मल्टीपोलर सिस्टम में दोबारा से कन्वर्ट हो जाता है। तो जो रीजनल ग्रुप्स थे उनकी इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है, जैसे यूरोपियन यूनियन हो गया, United Nation Organisation, ASEAN, G seven, BRICS, G twenty, इस तरह बहुत सी नेशन है, रीजनल कॉपरेशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, ये क्या करती हैं यूनिपोलर यू एस ए के सामने खड़ी थी, जिस वजह से अब मल्टीपोलर में कन्वर्जन हो जाती है, जिसको हम मल्टीपोलर ना कह के न्यू मल्टीपोलैरिटी कहते हैं। तो जो न्यू मल्टीपोलैरिटी है इसकी इमरजेंस के क्या क्या कॉजेस थे। तो first one is treaty of peace and friendship between Russia and China in two thousand one. two thousand one में रशिया एंड चाइना दोबारा से यूनाइट होना स्टार्ट करते हैं। इनकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस होती है, जब पार्टनरशिप करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट है वो इंक्रीज करते हैं, इकोनॉमिक ट्रेड को एक्सपेंड करते हैं, जिस वजह से जो चाइना एंड रशिया है इनके रिलेशंस इंप्रूव होते हैं एंड यू एस ए के अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं। एंड रशिया है वो तो भी यही चाहता था कि मैं अपनी ट्रेडिशनल दोबारा से सुपर पावर है इसकी इंपॉर्टेंस को अचीव कर लूं। तो रशिया एंड चाइना दोनों क्या करते हैं, आपस में फ्रेंडशिप करते हैं और पीस को कंक्लूड करते हैं। After that growing influence of European Union. तो यूरोपियन यूनियन है जो रीजनल ग्रुप है इसका इन्फ्लुएंस है इंक्रीज हो जाता है। इस टाइम जो यूरोप था वो डिवाइड था, लेकिन यूरोपियन यूनियन की वजह से अब वो साथ में खड़ा है। अगर हम यूरोपियन यूनियन की बात करते हैं तो ये बहुत ही इकोनॉमिकली पावर ग्रुप था। इसमें political, economic, military, cultural unity increase हो जाती है, पॉलिटिकल इकोनॉमी होती है, सिटीजनशिप है वो भी कॉमन होनी स्टार्ट हो जाती है। यूरोपियन यूनियन के जितने भी नेशंस हैं इनमें आने जाने के लिए वीजा की भी जरूरत नहीं है, free move of goods and service के साथ पीपल का भी होता है। तो इतनी ज़्यादा पॉलिटिकल, इकोनॉमिक कोई भी टैक्स नहीं लगता है, सेम टैक्स रेट इम्पोज किए जाते हैं, मिलिट्री पावर सेम बना रहे हैं, कल्चरल बाउंडिंग है वो सेम है। इस तरह ये यूनाइट हो जाते हैं। तो यूरोपियन यूनियन बहुत ही ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट एंड पावरफुल ग्रुप के रूप में अमर्ज होता है। इन्होंने तो इकोनॉमिक ट्रेड को इंक्रीज करने के लिए कॉमन करेंसी यूरो है इसको इस्टेब्लिश कर लिया और इन्होंने अपना बैंक भी इस्टेब्लिश कर लिया। इसके बाद सिटीजनशिप है वो भी इनकी कॉमन होती है। इस तरह यूरोपियन यूनियन है जो खुद ही एक पावरफुल सुपर पावर बन चुकी है। Number third, India viewed as emerging major centre of power. अब इस टाइम में इंडिया है, इंडिया ने डेवलपमेंट कर ली, इंडिया न्यूक्लियर वेपन कंट्री बन चुका था। एंड इसके बाद ही जब हमने लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन इस पॉलिसी को अडॉप्ट किया है और उसके बाद free flow of goods and service होने लगा, टेक्नोलॉजी है इसकी डेवलपमेंट होनी स्टार्ट हो गई, हमारे इकोनॉमी में पूरे वर्ल्ड लेवल में एक पोटेंशियल दिखाई देने लगा कि ये बहुत ही ग्रोइंग सुपर पावर है। तो हम इकोनॉमिक पावर में, मिलिट्री पावर में भी आगे आने लगे। आज हमारी कंट्री के पूरे वर्ल्ड में जी डी पी है वो फिफ्थ नंबर पर आती है। तो इस तरह इकोनॉमिक पावर इंडिया को भी समझा जाने लगा, इसकी पोटेंशियल है बहुत ज़्यादा हाई थी। तो जब इंडिया एक emerging major centre of power थी तो इस टाइम एक सुपर पावर कैसे रह सकती है।
I T sector है, I T sector में भी क्या था, जो सुपर पावर अमर्ज हो रही थी, हमारे इंडिया की जो सॉफ्ट पावर है, टेक्नोलॉजी है, जो डेवलप हो रही थी, हम ग्लोबल इकोनॉमी बन रहे थे, जिसका एडवांटेज क्या होता है, अब हम भी सुपर पावर की कैटेगरी में आना स्टार्ट कर देती हैं। Next is regional organisations and their economic cooperation. तो जो रीजनल थे, जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज थी, अब वो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज क्या करती हैं, किसी भी पावर स्ट्रक्चर में इंक्लूड नहीं होती हैं, किसी के साथ अलाइनमेंट नहीं कर रही हैं, तो वो क्या करती हैं, आपस में कोऑपरेशन करती हैं। इनका ट्रेड कोऑपरेशन है इतना ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है कि ये आपस में मिलकर यू एस ए को टक्कर देनी स्टार्ट कर देते हैं। तो एशियन है, ब्रिक्स है, G twenty, G seven, APEC, M N Cs हैं, जो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस हैं, इनका इन्फ्लुएंस इंक्रीज हो जाता है। नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, इनका इन्फ्लुएंस इंक्रीज हो जाता है। तो रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो क्या करती हैं, वो आपस में मिलकर ही ट्रेड करना स्टार्ट कर देती हैं। अगर हम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, अगर हम अंडर डेवलप्ड हैं, अगर हम नेबरिंग कंट्री हैं, वो आपस में मिलकर ट्रेड को प्रमोट करें, इससे हमारी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो भी कम आएगी और इसका एडवांटेज हम सबको मिलेगा। जो हमारी नेबरिंग कंट्री है उसको भी एडवांटेज है और हमको भी एडवांटेज है। हमारे पास जो गुड्स एक्सेसिव हैं हम उसका एक्सपोर्ट कर लेंगे और जो उस कंट्री के पास एक्सेसिव है वो एक्सपोर्ट कर देगी और हम इंपोर्ट कर लेंगे। हमको इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, international relation में, इंटरनेशनल ट्रेड में कंपैरेटिव एडवांटेज मिलेगा, जिस वजह से जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है इसकी इंपॉर्टेंस इंक्रीज हो जाती है। Next is regional development banks. तो पहले क्या था, I am F था, वर्ल्ड बैंक था, जिसकी बहुत ही ज्यादा डोमिनेंस थी और इसके ऊपर कंट्रोल कौन कर रहा था, यू एस ए कर रहा था, क्योंकि सबसे ज्यादा फंड कौन प्रोवाइड कर रहा था, यू एस ए करा रहा था। तो अब जब रीजनल ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश होती हैं उसके साथ ही डेवलपमेंट बैंक हैं वो भी स्टार्ट हो जाती हैं, जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक है, ए डी बी स्टैब्लिश होता है, ब्रिक्स है वो अपना डेवलपमेंट बैंक है वो स्टैब्लिश कर लेते हैं। तो इस तरह क्या होता है, जो इंटरनेशनल लेवल पर I am F है, वर्ल्ड बैंक है, इसके अगेंस्ट थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज है वो अपने बैंक को स्टैब्लिश करना स्टार्ट कर रही हैं। Next is strategic partnership of Russia, China and India. तो जो थ्री मेजर कंट्रीज हैं, रशिया, चाइना एंड इंडिया, अगर ये तीनों मिल जाती हैं बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बन जाते हैं। तो इन्होंने दो हज़ार छह से ही स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप कर ली, जिससे चाइना एंड रशिया से हमने बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो हमारे एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट, हमारे ट्रेड रिलेशन है इन कंट्री के साथ इंक्रीज हो गए हैं। हमने रशिया से बहुत ज़्यादा डिफेंस इक्विपमेंट है उनका इंपोर्ट किया है। तो इस तरह हमारी मिलिट्री पावर है, इकोनॉमिक पावर है, वो इंक्रीज हो रही है। तो ये बहुत से फैक्टर हैं जिन वजह से जो new multi Polarity system है वो अमर्ज होता है। जो यूनाइटेड नेशन है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है, वो भी क्या करती है, वो भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है, उसका रोल है वो भी चेंज हो जाता है। तो इसके साथ अब हम करते हैं major changes in the beginning of twenty first century. तो जो new multi Polarity system है जो इमर्ज होता है और इसके साथ ही बहुत ज़्यादा चेंजेस हैं इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, international relations में जो इमर्ज होती है। क्या क्या चेंजेस आती हैं? First one is emerge disorder because of the simultaneous presence of several features, factors, forces and phase. Meaning जो हमारा इंटरनेशनल ऑर्डर था वो डिसऑर्डर हो गया। ऑर्डर किस में कन्वर्ट हो गया? डिसऑर्डर में। पहले यूनिपोलर था, यूनिपोलर में क्या था, जब सुपर पावर जो कहती थी सभी स्टेट्स हैं वैसा ही काम कर लेते। जब पोटेंशियल इंक्रीज हो जाती है, कैपेबिलिटीज इंक्रीज हो जाती हैं, तो उसके साथ ही डिसऑर्डर भी इंक्रीज हो जाते हैं, कंफ्लिक्ट है वो अराइज होना स्टार्ट हो जाती है, तो कंफ्लिक्शन क्रिएट होती है। क्योंकि इस टाइम बहुत से फैक्टर, बहुत से फीचर्स, फैक्टर, फोर्सेस ऐसी थी जिन्होंने इंटरनेशनल ऑर्डर है इसमें डिसऑर्डर क्रिएट कर दिया। वो फैक्टर्स कौन कौन से हैं, जैसे changing role of the U N O. पहले क्या था, यूनिपोलर तक सिंस टू थाउजेंड तक जो यू एन ओ था वो अमेरिका के डोमिनेंस के अंडर ही वर्क कर रहा था, लेकिन इसके बाद यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है एक तरह से इंडिपेंडेंट होना स्टार्ट हो जाती है, जो न्यूट्रल होनी स्टार्ट हो जाती है, तो इसका रोल चेंज हो जाता है। रीजनलिज्म जैसे ग्लोबलाइजेशन है वो इंक्रीज होता है और इसके साथ ही रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो डेवलप होते हैं, जो कहते हैं कि हम अपने रीजन को डेवलप करेंगे। अगर हम साउथ अफ्रीका में हैं, एशिया में हैं, तो हम एशिया को डेवलप क्यों ना करें, क्यों हम डेवलप्ड नेशन के साथ ही ट्रेड करें, तो इसके हमको ही एडवांटेज मिलेगा। तो रीजनलिज्म है, इसकी फीलिंग अमर्ज होती है। एंड साथ ही एथनिक कन्फ्लिक्ट्स हैं, एथनिक वायलेंस है, वॉर्स है, वो इंक्रीज हो जाती है। एथनिक का मीनिंग है अगर हमें कोई भी कॉमन चीज़ है, जैसे हमारी लैंग्वेज, रेस है, हम कॉमन एक ही ग्रुप में आ जाते हैं, लेकिन हमारे अगेंस्ट जो दूसरी लैंग्वेज के पर्सन हैं वो हमारे बीच एथनिक कन्फ्लिक्ट है वो क्रिएट हो जाती है। रेस के नाम पर हम लड़ना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे यू एस ए में आज भी वाइट एंड ब्लैक इन रेस में बहुत ही ज़्यादा कन्फ्लिक्शन है, इसी तरह पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा एथनिक कन्फ्लिक्शन, वायलेंस, वॉर्स होती है। और इसके साथ ही टेररिज्म है, ये प्रॉब्लम भी अमर्ज होती है। तो टेररिज्म ने कितनी ही ज़्यादा तबाही ला दी है, पूरी तरह से डिस्ट्रक्शन ला दी है। इकोनॉमिक डिप्लोमेसी है वो स्टार्ट होती है और दो हज़ार आठ में इकोनॉमिक रिसेशन आता है, जिससे पूरे वर्ल्ड का देखने का नजरिया है वो चेंज हो जाते हैं। न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स हैं, पहले फाइव थी अब एट नाइन हो जाती हैं। और उसके बाद C T B T, comprehensive test ban treaty, N P T non proliferation treaty है, इस पर इशू क्रिएट हो जाता है। जो एन पी टी है पहले नाइनटीन नाइंटी फाइव तक थी, लेकिन इसको अब इनडेफिनिट पीरियड के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। सी टी बी टी की अपनी प्रॉब्लम्स हैं, तो जो इशू हैं international relations में अमर्ज होते हैं, तो जो मेजर चेंजेस हैं जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में होते हैं। और इसके साथ ही कुछ मेजर चैलेंजेस हैं वो अमर्ज होते हैं, जिससे वर्ल्ड का एटीट्यूड है टोटली चेंज हो जाता है। Recent major challenges and changing attitude of the world, वो कैसे हैं? जैसे ह्यूमन काइंड है वो क्या हो गई है, it is now committed to preserve international peace and practice peaceful coexistence. पहले क्या था कि हम चाहते थे जो सुपर पावर है वो एक ही बनी रहे और इसके लिए अगर हमको वॉर करनी पड़े हम वॉर में जल्दी इन्वॉल्व हो जाते थे, लेकिन अब हम चाहते हैं इंटरनेशनल पीस है वो क्रिएट हो, हम पीसफुल कोएग्जिस्टेंस में बिलीव करने लगे। पहले आप जय हम हम दोनों में से एक ही रहेगा, लेकिन अब आप अपने लेवल पर खुश हो, हम अपने लेवल पर खुश हैं, हम दोनों कोएग्जिस्ट एक साथ रह सकते हैं। Practice peaceful coexistence, popularize the use of peaceful methods of conflict resolution. अब हम चाहते हैं जितने भी हमारे कन्फ्लिक्ट्स हैं उसका सोल्यूशन वॉर नहीं हो सकती, इसको पीसफुल मीन से जो हमारे पास इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स हैं इसके बेस पर हम अपने कन्फ्लिक्ट को रिजोल्व करें, तो हमारे जो मेथड है वो चेंज हो गए, हमारे जो मेजर चैलेंज थे, प्रॉब्लम थी, इसके लिए वर्ल्ड है पूरी दुनिया का नजरिया ही चेंज हो गया। Then protection of human rights, अब हम ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करना चाहते थे, हम चाहते थे ह्यूमन है, ह्यूमन की रिस्पेक्ट की जाए। इंटरनेशनल लेवल पर कोवेनेंट्स की जाती हैं जिसमें ह्यूमन को ही सुप्रीम माना जाता है, उसको डिग्निटी के साथ रहने का राइट है और उसके वेलफेयर के लिए ही सभी पॉलिसीज बनाई जाती हैं। तो अब मेन एक्टर क्या हो गया, ह्यूमन हो गया। तो पूरी पॉलिटिक्स है अब पावर के अराउंड नहीं रिवॉल्व करती, अब ह्यूमन के अराउंड रिवॉल्व करती है। और जो मेजर प्रॉब्लम्स हैं क्लाइमेट चेंज के, ग्लोबल वार्मिंग के, तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन भी हमारी ही ड्यूटी है। अब हमारी कॉन्फ्रेंसेस होती हैं क्लाइमेट चेंज के ऊपर, क्योटो प्रोटोकॉल हो रहे हैं ताकि हम ग्लोब को वार्मिंग से बचा सके। तो हमारे जो कंसर्न है चेंज हो चुके, हम चाहते हैं जो हमारा प्लेनेट अर्थ है हम इसको सेव कर सके, हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट चाहते हैं, हम चाहते हैं अपने रिसोर्सेज को अच्छे से यूटिलाइज करें और इसके साथ ही आने वाली जो फ्यूचर जनरेशन है इसके लिए भी जो हमारे एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज हैं इसको प्रोटेक्ट कर सके। अब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ मूव कर रहे हैं एंड हम टेररिज्म है इसके अगेंस्ट खड़े हैं। जितने भी टाइप का टेररिज्म है, चाहे क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो, नार्को टेररिज्म हो, हम इसके अगेंस्ट हैं। पूरा वर्ल्ड अब टेररिस्ट के अंगेज खड़ा है। इस तरह आज के टाइम में हमारे जो प्रॉब्लम है वो चेंज हो चुकी हैं। अब हम international relation में पावर के पीछे नहीं जा रहे हैं। हमारा एटीट्यूड क्या है, हमारे वेलफेयर की बात हो, ह्यूमन ही सबसे सुप्रीम है और उसके वेलफेयर के लिए ही पॉलिसीज बनाई जानी चाहिए। तो जो आज का इंटरनेशनल ऑर्डर है चेंज होता जा रहा है। जो आज का न्यू इमर्जिंग इंटरनेशनल ऑर्डर है इसके रिगार्डिंग हम ये कह सकते हैं अभी इसकी डेवलपमेंट होनी स्टार्ट हुई है। इसकी नेचर कैसी है, जैसे जैसे टाइम पास होता जाता है टाइम के साथ ही कुछ नए कॉन्सेप्ट इमर्ज होंगे और उसके साथ हमारे पास क्लियर पिक्चर आ जाएगी जो न्यू मल्टीपोलैरिटी है इसकी नेचर कैसी है। तो विद this हमारा मल्टीपोलैरिटी का कॉन्सेप्ट है कंप्लीट होता है। नेक्स्ट सेशन में हम करेंगे यूनिपोलर सिस्टम। होप सो कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो post comment box and video अच्छी लगी तो please like and share with your friends. Thank you so much and have a nice.